Hello friends, what's up? Friends, हमने last video में देखा था कि कैसे हम smoothing filters use करके image को enhance कर सकते हैं इस video में हम देखेंगे कि कैसे हम image को sharp कर सकते हैं using laplacian filter and sobel filter तो दोस्तों laplacian filter remove करता है blurring को images में से और वो highlight करता है edges को बट हम sobel filter को consider करते हैं mostly edges को highlight करने के लिए sobel filter हम इसके बाद देखेंगे सबसे पहले आप ये तो यादी कर लो laplacian filter के लिए mask होता है 010, 1-41, 010 ठीक है दोस्तों आपको side में दिख जाएगा कि एक image के उपर laplacian filter लगा के वो image कैसी हो जाती हो तो friends ये image इतनी clear नहीं है so मुझे इसे enhance करना पड़ेगा आप third photo देखिए friends अब third photo देखिए उसके अंदर enhance किया गया है laplacian filter लगाने के बाद अब ये image better लग रही है दोस्तों so आप हमेशा वैसे तो आपकी question में दिया हुगा that you have to apply enhanced laplacian filter और simple laplacian filter अगर नहीं दिया हुगा तो आप laplacian पे भी छोड़ सकते हैं so इसके बाद आपको इसे enhance करना पड़ेगा using this filter then अगर आपको ये वाला filter दिया हुआ है तो आपको कुछ नहीं करना उसे enhance बनाने के लिए बस आपको जो भी 1s है side में उन सबको तो minus में convert कर देना है that means minus 1 और बीच में पहले minus 4 था 4 करके plus 1 कर देना है मतलग के minus 4 को 5 बना देना है बस इतना सा करने से आपको जो simple laplacian filter था वो enhanced laplacian filter बन जाएगा ठीक है दोस्तों दोस्तों एक और चीज़ नोटिस करो कि sum of the coefficient of sharpening filter हमेशा 0 होगा so 1 plus 1 plus 1 plus 1 equals to 4 4 minus 4 equals to 0 so हमेशा ऐसा होगा कि कोई भी sharpening filter आपको दिया हुआ है अगर question में भी कोई sharpening filter दिया हुआ है तो उसका भी sum हमेशा 0 होगा so friends अगर आपको question में laplacian filter दिया हुआ है for example अगर आपको question में दिया हुआ है 1 1 1 1 minus 8 1 1 1 1 ये भी एक type का laplacian filter है जो कि आपको question में मिल सकता है अगर आपको ये वाला laplation filter दिया है और आपको question में बोला है that you have to use enhanced laplation filter on this image और वो image question में दी हुई है तो आपको सबसे पहले step में तो इससे enhanced laplation filter निकार लेना है जो मैंने आपको बताया था कि सारे ones को minus one में convert कर दो और बीच वाले को एक increase कर दो यहाँ जाएगा minus one minus one minus one minus one बीच वाले को एक increase करना है plus करके 9 यहाँ minus 8 को मैंने plus 8 किया फिर एक add कर दिया 9 हो गया यहाँ पर मैं जे हर जगा minus supply कर देना है ठीक है friends यह जो है वो enhanced जो वाला आ गया है में पास इसके बाद आप इस question पर apply कर सकते हैं अब हम question देखते हैं अप्लाई enhanced लाप्लिशन फिल्टर on the given image on middle pixel अब मुझे बोला हुए है कि middle pixel पर apply करना है दोस्तों हमेशा middle pixel पर apply होता है बट अगर आप बट आपके पास ऐसा भी आ सकता है कि आपको पूरी की पूरी image पे apply करना है पूरी की पूरी image पे आप लाप्लिशन फिल्टर apply करो मतलब कि जो मैं अब एक बार कर रहा हूं आपको वही काम nine times करना पड़ेगा वैसे उसके chances बहुत कम है paper में आने के बट ऐसा आ सकता है सो मैं यह लाप्लिशन फिल्टर apply करता हूं zero minus one zero यह enhanced वाला मैंने यहां लिख दिया उसके बाद मुझे simply element by element multiply करना है सो one into zero plus two into minus one three into zero four into minus one five into five six into minus one seven into zero eight into minus one nine into zero this सो दोस्तों इसके बाद मैंने इसे solve किया तो मेरे पास answer आ गया five सो आपको यह जो value आई है इससे बीच वाले pixel को replace कर देना है जो आपको question में था यहां पे तो value friends वापिस five ही आ गई है क्योंकि मैंने कोई भी arbitrary image ले ली थी सो friends आपको यही steps apply करने है और जो last में answer आ जाए उसे बीच वाले से replace कर देना है ठीक है दोस्तों अब दोस्तों हम आगे चलते हैं और देखते हैं sober filter बहुत ही छोटर सा topic है friends यह होता है sober filter इसका काम होता है highlight करना edges को ठीक है friends so बहुत important है अब जैसे हमने वह sharpening filter जो कि लाप्लेशन filter सा हमने apply किया था वैसे ही same तरीके से हम sober filter को भी apply कर सकते हैं इसका भी friends अगर आप notice करो तो coefficients का sum 0 आ रहा है minus 1 plus 1 0 minus 2 plus 2 0 minus 1 plus 1 0 इसके यह दो variants है आप इसमे horizontally लिखा हुआ है इसमें diagonally लिखा हुआ है यह इसका transpose है सो आप कोई भी apply कर सकते हैं इसका होता है काम highlight करना edges को अगर आपके पास question में आ जाए that you have to highlight edges of some image then you should know कि आपको sober filter use करना है उसके अंदर खीक है friends so friends अगर आपको कोई भी doubt है इस video में then just ask it in the comment section I am always there to help you guys और अगर यह अच्छी लगी हो video then like, comment, subscribe to my channel मिलते हैं friends next video में तब तक के लिए बाइ-बाइ झाल